स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल Massab ki Pathshala में। इस वीडियो में हम देखेंगे कि आपको जो DBT app पर समस्याएँ आ रही हैं, आपको 48 घंटे से ज़्यादा रजिस्ट्रेशन करने के बाद भी बच्चे उस पर शो नहीं हो रहे हैं, प्रमाणित छात्र बीओ के पास नहीं जा रहे हैं तो क्या करना है आपको, आधार वेरिफिकेशन में आपको प्रॉब्लम आ रही है तो क्या करना है, इनवैलिड यूज़र आ रहे हैं, आपका लॉगिन नहीं हो रहा है तो क्या करना है, पोर्टल नहीं चल रहा है तो न्यू रजिस्ट्रेशन कहाँ करें, अगर आपका नाम नहीं है तो कैसे 30 मिनट में ऐप चालू होगा। सबसे पहले जो वेरीफाई और ड्रॉप आउट आते हैं वो एक अध्यापक को करने हैं कि सभी अध्यापक को करने हैं। एक अध्यापक को करने के बाद में भी दूसरे अध्यापकों के लॉगिन में वेरीफाई और ड्रॉप आउट का ऑप्शन आता है तो उसका क्या समाधान है। लॉगिन में समस्या आ रही है तो उसके निम्न रीजन हो सकते हैं। अंतर्जनपदीय या अन्य विद्यालय में रजिस्टर होना, तो इसका सॉल्यूशन है उस विद्यालय से डिलीट कराएँ, वर्तमान में ऐड कराएँ। नए अध्यापक का MDM में रजिस्टर न होना, BRC से MDM में रजिस्ट्रेशन कराएँ या जिस अध्यापक का लॉगिन हो रहा है उससे अपना नंबर ऐड कराएँ ऐड टीचर से। यह सिर्फ एक बार ही किया जा सकता है, टीचर वेरीफाई करने पर नहीं होगा। अगर टीचर वेरीफाई बच्चों को कर देते हैं तो उसके बाद में वो नहीं होगा, या फिर जब टीचर को एक्सेप्ट कर देते हैं कि सारी डिटेल्स सही है तो फिर वो नहीं होगा। अगर आपके फ़ोन पर वेरीफाई या ड्रॉप आउट का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, आप विवरण भरें और प्रमाणित करें, बच्चों को पोर्टल से डिलीट कर पाएँगे। या सबसे पहले जिसने भी लॉगिन किया है वो प्रेरणा डीबीटी जो ऐप है उसके राइट साइड में 3 डॉट्स हैं तो उस पर क्लिक करके क्लियर प्रोफाइल करेगा। इसके अलावा कोई भी बंदा क्लियर प्रोफाइल नहीं करे। अगर आपने क्लियर प्रोफाइल कर दिया तो आप फर्स्ट स्टेप पे दोबारा से पहुंच जाएँगे और आपने जो वेरीफाई ड्रॉप आउट किए होंगे वो आपसे दोबारा से करने पड़ेंगे। यहाँ पे देखिए एक दूसरी चीज़ और है कि अगर वेरीफाई ड्रॉप आउट आप कर रहे हैं तो सिर्फ एक फ़ोन से ही आपको करना है, चाहे वो हेड के फ़ोन से करें चाहे किसी के भी फ़ोन से करें, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद में सभी स्टाफ को लॉगिन करना है। अगर आपने पहले से ही लॉगिन कर लिया है तो आपको वो वेरीफाई ड्रॉप आउट का ऑप्शन दिखेगा। तो आपको क्या करना है कि सभी को जिसने वेरीफाई ड्रॉप आउट कर दिए हैं उसको छोड़ के और सभी टीचर्स को, शिक्षा मित्र जो भी हैं आपके, जो भी स्टाफ है, उनको ऐप को अनइंस्टॉल करना है और दोबारा से लॉगिन करना है। तो आपके पास में वेरीफाई ड्रॉप आउट का ऑप्शन हट जाएगा, क्योंकि पहले एक टीचर उसको वेरीफाई ड्रॉप आउट कर चुका है। और उसके बाद में आप अलॉटमेंट करके अलग-अलग टीचर स्वयं को बच्चों को अलॉट कर पाएगा। हेडमास्टर के लॉगिन में या किसी टीचर के लॉगिन में ये नहीं आता है कि वो पूरे विद्यालय को एक साथ अलॉट कर सकें। और दूसरी देखिए, ऑथेंटिकेशन फेल्ड आ रहा है जबकि MDM की कॉल आती है, तो अपने ब्लॉक ऑफिस पर जाके यूडाइस पोर्टल और प्रेडा पोर्टल पर विद्यालय के नाम को जो स्पेलिंग है उसको एक जैसा कराना है आपको। आपको पूरी प्रोसेस कैसे करनी है इसके ये वीडियोस हैं, वीडियो वन, वीडियो टू, तो इस पर लिंक पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। देखिए अब आधार कार्ड वेरीफाई की समस्या आ रही है, आधार नाम, नंबर, लिंग या mobile number में गलती बता रहा है। तो देखिए क्या चीज़ है उसमें, या तो आपने रजिस्टर पर लिख लिया है या तो आपने नाम गलत लिखा है, तो उसकी वजह से ये समस्या हो सकती है। तो आपको क्या करना है, ओरिजिनल आधार या आधार की फ़ोटोकॉपी मंगा के जैसा भी उसमें नाम लिखा हुआ है और जैसे आधार कार्ड नंबर लिखा हुआ है वो सही आपको भरना है। फिर भी अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो उसमें हो सकता है कि अभिभावक ने अपने आधार कार्ड में कोई परिवर्तन कराया हो, लेकिन आपको पुराना आधार कार्ड दे दिया हो, तो नया बनाने पर वो सस्पेंड हो जाता है। तो जब आप उसका क्यूआर स्कैन करेंगे तो आपको वो समस्या आएगी। तो आपको आधार कार्ड को गार्जियन से कहना है कि इसमें mobile number अपडेट करवा के आएंगे और उसके बाद में जो वो स्लिप देंगे एनरोलमेंट की, वो वाली आपको ई आधार डाउनलोड कर लेना है। अगर उससे बात नहीं बनती है या उससे ज़्यादा समय लग रहा है तो आपने जिस भी गार्जियन का लिया है दूसरे गार्जियन का लेके, मान लीजिए माता का लिया है तो पिता का, पिता का लिया है तो माता का लेके आपको उसी का ही फिर आधार वेरीफाई करा देना है जिसने मॉडिफिकेशन नहीं कराया हो, और उसी का ही आपको अकाउंट डिटेल भरना है। देखिए अकाउंट डिटेल और आधार में क्या समस्या है। सबसे पहले जब आधार वेरीफाई होता है तो वो नाम से वेरीफाई होता है, नाम स्पेसिफिक है, और जो अकाउंट्स वेरीफाई होता है वो आधार नंबर से वेरीफाई होता है। तो वो अगर आधार नंबर उसका सही नहीं होगा, मैप नहीं होगा, तो आपको पीएफएमएस पोर्टल से, पब्लिक फंड मैनेजमेंट सिस्टम जो पीएफएमएस पोर्टल वित्त एवं लेखाधिकारी के पास में होगा, उस सर्वर से वापस आ जाएगा, तो आपको वो फिर से सही करना होगा। देखिए आप हमें टेलीग्राम पे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अब देखिए दूसरी समस्याएं देखते हैं हम, और आपको क्या-क्या समस्याएं आ रही हैं और उनके क्या-क्या सॉल्यूशन हैं। अगर आपने नंबर पहले ही add टीचर कर दिया है, दूसरे टीचर ने या हेड ने आपके ने add टीचर कर दिया है, लेकिन फिर भी वो जुड़ा नहीं है क्योंकि कॉल सेंटर से आपके पास में कॉल नहीं आई है, तो आपका वो नंबर वेरीफाई नहीं हुआ है। तो आपको बीईओ के पास में जो लॉगिन होता है या BRC पे लॉगिन होता है वहाँ पर जाना है, और उनके पास में एक ऑप्शन दिया गया है add teacher in Prerna portal. तो वो यहाँ पर add teacher in Prerna portal पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए ये टीचर है जिनकी रिक्वेस्ट है, जैसे भुलभुलिया खेड़ा, Shailendra Kumar Nigam assistant teacher teacher mobile number है, टीचर H R M S code है और एडेड बाई टीचर, जिस टीचर ने ऐड किया है। तो यहाँ पे ऐड पे क्लिक करेंगे तो वो एक्टिव हो जाएगा, आधे घंटे के अंदर ही एक्टिव हो जाएगा और वो बंदा कार्य कर पाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या है, बच्चे जीरो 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 सो होते हैं आपको, जिससे आप काम नहीं कर पाते हैं। एक टीचर है, उनकी समस्या है कि भाई जीरो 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 आ रहे हैं तो हम कैसे काम करेंगे। तो उसके लिए क्या है कि आपके विद्यालय में हो सकता है किसी एक टीचर ने जिसने वेरीफाई किया या किसी और ने सारे के सारे बच्चे अलॉट कर रखे हों। देखिए उन्होंने, देखिए सामने आ रहा है नाम, एक टीचर ने सारे बच्चे अलॉट कर रखे हैं। तो इनको आगे क्लिक करके आवंटित कक्षा को रद्द करने के लिए यहाँ क्लिक करें। तो यहाँ पे क्लिक करके आवंटित कक्षा जो भी रद्द करना चाहते हैं उस पर टिक करके आवंटन रद्द कर देंगे। तो उस टीचर को वहाँ से उसका नाम हट जाएगा और आप किसी क्लास को आवंटित कर पाएंगे अपने आप को और आपका बच्चे दिखने लगेंगे। देखिए दूसरा केस क्या है, प्रमाणित छात्र 51 है, बीईओ को भेजे गए प्रमाणित छात्र 50 हैं और यहाँ पे देखिए 11 बचे हैं, इस 62 में से 11 बचे हैं। तो इसका मतलब है कि ये बच्चे वेरीफाई के लिए भी नहीं हैं, यहाँ डेटा सिंक नहीं होता है। तो क्या होता है, देखिए इसमें दो केस हो सकते हैं। एक तो आपके फ़ोन की प्रॉब्लम हो सकती है, नेटवर्क की वजह से आपको समस्या आ रही हो। दूसरा ये हो सकता है कि आपके जो बच्चे हैं, आपने एक से ज़्यादा बच्चों पर सेम डिटेल भरा है और वो सस्पेक्ट में बीईओ के पास में गए हैं, जैसे guardian having more than two children यहाँ पे गए हैं वो। तो यहाँ पे जाने के बाद में वो जब बीईओ को लॉगिन से अप्रूव हो जाएंगे तो आपके यहाँ ऐड हो जाएंगे। फ़ोन की समस्या को हम आगे डिस्कस करेंगे। देखिए प्रेरणा पोर्टल पर अभी बैंक डेटा अपलोड में टीचर लॉगिन नहीं आ रहा है, तो आपको क्या करना है, ये प्रेरणा ऐप है, इस पर कैसे काम करना है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप बच्चों को ऐड कर पाएंगे, लेकिन ये हेड या इंचार्ज एक टीचर के लॉगिन से ही हो सकता है, सारे टीचर ऐड नहीं कर सकते। अब देखिए अगर आपके फ़ोन की समस्या है, आपके 48 घंटे में भी बच्चे रजिस्ट्रेशन करने पर प्रेरणा ऐप पर नहीं आ रहे हैं, तो आपको क्या करना है, देखिए ये जहाँ पर भी आइकन होगा प्रेरणा डीबीटी का, उसको टैप करके रखना है 2 से 4 सेकंड, तो आपके पास में ये ऑप्शन आएंगे। ऐप इन्फो आएगा तो ऐप इन्फो पे आप क्लिक करेंगे, उसके बाद स्टोरेज यूजेज आएगा, स्टोरेज यूजेज में जाके क्लियर डेटा और क्लियर कैश करना है। इसके बाद आप लॉगिन करेंगे, वो बच्चे आपके सर्वर से सिंक होकर आपके ऐप में आ जाएंगे।
अगर आपके पास में ये ऑप्शन नहीं आता है, टैप करने पर ऐप इन्फो नहीं आ रहा है, तो अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाएंगे आप, जहाँ पर भी एप्लीकेशन मैनेजर या ऐप मैनेजमेंट होगा उस पर जाएंगे आप, और जो प्रेरणा DBT app है उस पर क्लिक करके मेमोरी डिटेल्स में जाएंगे और वहाँ पर जाके क्लियर कैश एंड मेमोरी करेंगे। देखिए यहाँ पे स्टोरेज यूजेज आ रहा है, तो इस पर क्लिक करके क्लियर कैश और मेमोरी करेंगे। तो इस तरीके से आपको सारे प्रश्न के जवाब दे दिए गए हैं। अगर आपको फिर भी कोई कन्फ्यूजन है तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, आप वहाँ पर पूछ सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके, या फिर आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कमेंट शेयर कीजिए, जिससे और अध्यापक लाभान्वित हो सके। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.